अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. आज हम आपको तीन से चार साल की बेबी के लिए apple cut kurti और afghani salwar की cutting और सिलाई बताएंगे। तो वीडियो में आप बने रहिएगा, लाइक कीजिएगा। और यहाँ से हम कपड़े को इस तरीके से फ़ोल्ड करेंगे, इस तरीके से ये फोर फोल्ड कपड़ा है हमारा। उसके बाद हम यहाँ पे लंबाई का निशान लगाते हैं इस तरीके से। ये देखिए, आप अपने बेबी के लंबाई के अकॉर्डिंग जितना आपको चाहिए और दो इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है सिलाई के लिए। तो यहाँ पे सत्रह इंच मेरी रेडी आएगी kurti, तो दो इंच हमको एक्स्ट्रा लेना है। तो नाइनटीन उन्नीस इंच पे मैं यहाँ पे एक निशान लगा लूँगी। आप अपने बेबी के लंबाई के अकॉर्डिंग लगा लें। तो यहाँ पे निशान लगा लिया है मैंने। अभी हम यहाँ पे शोल्डर के लिए निशान लगा लेंगे इस तरीके से साढ़े चार इंच पे। ये देखिए, ये निशान लगाने के बाद बगल के लिए निशान लगाना है। इस तरीके से टेप को रखना है, साढ़े चार इंच पे निशान लगाना है। ये देखिए इस तरीके से। अभी हम यहाँ पे चेस्ट के लिए निशान लगा लेंगे इस तरीके से साढ़े छः इंच पे। अगर आपकी बेबी का चेस्ट थोड़ा चौड़ा है तो आप और थोड़ा आधा इंच एक्स्ट्रा भी ले सकते हो, क्योंकि बेबी किसी की पतली और किसी की फैट भी होती है। तो यहाँ पे ऊपर से एक और निशान लगा लेंगे आठ इंच पे, और कमर के लिए आठ इंच पे निशान लगा लें। अब हम हिप के लिए निशान लगा लेंगे तेरह इंच पे इस तरीके से। अब यहाँ पे सिक्स इंच पे निशान लगा लेंगे कमर के लिए चौड़ाई का निशान। अब हम इसमें इस तरीके से मिला लेंगे। अब यहाँ पे हिप की चौड़ाई का निशान लगा लेंगे। यहाँ पे आप छः, साढ़े छः या सात पे लगा सकते हो। यहाँ पे हमने साढ़े छः पे लगा लिया है निशान। अब हम यहाँ पे एक एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे। ये हमारा मार्जिन होगा सिलाई का इस तरीके से। अब हम यहाँ पे इसको इस तरीके से निशान लगा लेंगे। ये हमारा बगल की गोलाई का निशान हम लगा लिया है। अब हम नीचे से इस तरीके से यहाँ पे बॉटम के लिए निशान लगा लेंगे। यहाँ पे हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे। एक इंच एक्स्ट्रा लेना है हमको। एट एट इंच पे हमने बॉटम का निशान लगा लिया है और एक इंच एक्स्ट्रा लिया सिलाई के लिए। इस, इन मार्किंग को हमने इस तरीके से मिला लिया है। ये देखिए एट इंच पे। अब यहाँ तो एट इंच का आधा हो गया चार इंच, तो चार इंच पे एक निशान लगाना है। और यहाँ से हम दो से ढाई इंच पे एक निशान लगा लेंगे और यहाँ से इसको इस तरीके से गोलाई का निशान लगा लेंगे। ये देखिए, अभी हम इन निशानों पे cutting कर लेंगे। यहाँ से इसको इस तरीके से cutting करना है।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसकी कटिंग हो चुकी है। अब हम आस्तीन भी कट कर लेंगे और यहाँ पे एक कट लगा लेंगे हिप के लिए। इस तरीके से ये कटिंग हो चुका है। हिप के लिए यहाँ पे एक छोटा सा कट लगाना है। ये देखिए, यहाँ पे एक छोटा सा हमने कट लगा लिया है। अब आस्तीन के लिए यहाँ पे आस्तीन की लंबाई का निशान लगाएंगे छः इंच पे। यहाँ पे छः इंच पे निशान लगा लिया है। अब यहाँ से हम साढ़े छः इंच पे एक निशान लगा लेंगे इस तरीके से। अब हम यहाँ पे एक दो इंच का निशान लगा लेंगे और यहाँ से सीधा साढ़े छः इंच पे एक निशान करेंगे सीधे से इस तरीके से। ये देखिए, तो यहाँ से अब हम इसकी शेप देंगे बगल के लिए और यहाँ से हम बॉटम का निशान लगा लेंगे। ये साढ़े चार इंच पे एक इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई के लिए। यहाँ पे इसको मिला लिया हमने। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। इस तरीके से ये कटिंग हो चुका है। ये देखिए, अब हम नीचे फ्रिल लगाने के लिए दो पट्टी लेंगे। तो यहाँ पट्टी की जो लंबाई हम लेंगे पाँच इंच पे। यहाँ से देखिए, आपको थोड़ा एक्स्ट्रा लेना है फ्रिल बनाने के लिए। पट्टी जितनी आपके आस्तीन है उससे थोड़ा आपको एक्स्ट्रा होना है। तो पाँच इंच पे हम यहाँ पे इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे और इसको कट कर लेंगे। इस तरीके से ये कटिंग हो चुका है। तो ये दोनों पट्टी हमारी बन के रेडी हो चुके हैं। देखिए, यहाँ पे इस तरीके से छोटे छोटे प्लेट्स बना लेंगे और आस्तीन में अटैच करना है। तो यहाँ पे एक हम गला बनाने के लिए एक कैनवस पेपर लिया है। इसको इस तरीके से फोल्डिंग करना है और गले के लिए दो इंच पे निशान लगाना है इस तरीके से और लंबाई का निशान लगाएंगे ढाई इंच पे। ये हमारा फ्रंट नेक है। तो यहाँ से भी इसको इस तरीके से ढाई इंच पे निशान लगाना है। चौक सेम होने की वजह से इसमें निशान नहीं दिख रहा है। तो ढाई इंच हमने लंबा लिया है, दो इंच चौड़ा हमने नेक लिया है। अब नीचे से हम यहाँ पे एक डेढ़ इंच पे निशान लगा लेंगे इस तरीके से और यहाँ पे इसको थोड़ा सा शेप दे देंगे इस तरीके से हल्का सा। अब यहाँ पे इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा लेना हमको। ये देखिए इस तरीके से। अब हम यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट करना है इस तरीके से। ये देखिए हमारा इस तरीके से गला बन के रेडी हो चुका है। अब हम बैक नेक कट करेंगे, पीछे का गला। तो यहाँ पे एक कैनवस पेपर को हमने लिया है, इसको भी इस तरीके से फोल्डिंग करेंगे और दो इंच चौड़ा एक नाप लगाएंगे। उसके बाद लंबाई का निशान लगाएंगे दो इंच पे। इस तरीके से बॉक्स बनाने के बाद राउंड शेप देंगे।
अब यहाँ से नीचे हुक लगाने के लिए ढाई इंच पे एक मार्क लगा लेंगे इस तरीके से। थोड़ा सा यहाँ पे हमको इस तरीके से शेप दे देना है और यहाँ से इसकी cutting कर लेंगे। ये देखिए, और यहाँ से इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। थोड़ा सा एक पॉइंट को हमको इस तरीके से cutting करना है, उसके बाद यहाँ से सीधा कट कर लेना है इस तरीके से। तो ये हमारा बैक साइड का बन गया है। ये हुक की पट्टी है नीचे वाली। अभी हम shalwar की cutting करेंगे। तो यहाँ पे कपड़े को इस तरीके से फोल्डिंग करना है। ये देखिए, आपको जितना कपड़ा चाहिए आप उतना फोल्डिंग करके ले लें। तो इस तरीके से फोल्डिंग करना है, अच्छे से इसको बराबर कर लेना है। अब हम यहाँ से नीचे से इस तरीके से यहाँ पे निशान लगा लेंगे। सत्रह इंच हमारा रेडी है। तो दो इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे। उन्नीस इंच पे हम यहाँ पे मार्क कर लेंगे। ऊपर डेढ़ इंच आएगा, नीचे आधा इंच आएगा सिलाई के लिए। तो इस तरीके से नीचे निशान लगा लिया है मैंने और यहाँ पे भी। अब हम यहाँ पे आठ इंच पे निशान लगा लेंगे इस तरीके से। एक इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई के लिए। अब हम यहाँ से डेढ़ इंच पे एक निशान लगा लिया है बेल्ट के लिए। ये ऊपर हमारी बेल्ट आएगी तो डेढ़ इंच हमारा फोल्डिंग में जाएगा। तो यहाँ से टेप को रखेंगे, आसन के लिए निशान लगाएंगे सेवन इंच पे। एक इंच यहाँ पे इसको इस तरीके से रखना है टेप और यहाँ पे मार्किंग करके इस तरीके से शेप देना है। ये हमारा क्रॉच एरिया बन गया। अब हम नीचे से इस तरीके से मार्किंग लगा लेंगे एट इंच प्लस एक इंच सिलाई के लिए नाइन इंच पे हम इस तरीके से मार्किंग करके दोनों को मिला लिया है हमने। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से टेप रखना है। जितना आपको पोंछा रखना है रख के एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ से दोनों को इस तरीके से मिला लेना है। अब हम इसकी cutting करेंगे। अगर आपको वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स। लाइक करने से मोटिवेट मिलता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए नीचे इस तरीके से यहाँ पे चून आएंगे, नीचे पट्टी आएगी। तो ये नीचे पट्टी लगाने के लिए मैंने इस तरीके से यहाँ पे कपड़ा फोल्ड किया है और इसकी जो लंबाई लूँगी मैं तीन इंच पे लूँगी। इस तरीके से दो पट्टी कट करना है हमको दोनों पोंचेंग के लिए। तो ये kurti का कपड़ा मैंने लिया है। अब यहाँ से इसकी cutting करेंगे। तो ये दो पट्टी हमारे है, ये देखिए ग्यारह इंच है टोटल और ये तीन इंच।
तो अब हम यहाँ पे कपड़े को, कपड़े के ऊपर इस तरीके से गले को यहाँ पे चिपका लिया इस तरीके की मदद से। अब हम यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको इस तरीके से सिएंगे फोल्डिंग करके। यहाँ पे फोल्डिंग करके हमने इसको सिल लिया है, अब देख सकते हैं। अब हम ये गले को इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ पे एक छोटा कट लगा लेंगे। इस तरीके से मैंने यहाँ पे लगा लिया है। अब हम यहाँ पे kurti लेंगे, kurti को भी इस तरीके से एक एक कट लगा लेंगे सेंटर में, दोनों पार्ट के भी, फ्रंट और बैक के। तो सेंटर में यहाँ पे गले के पास एक छोटा सा कट लगा लेना है और यहाँ पे इसको ओपन करेंगे, इसको kurti का पार्ट को सीधा रखेंगे और यहाँ पे सेंटर में गले को इस तरीके से मिलाते हुए यहाँ पे इसकी सिलाई करेंगे। जैसे ये शेप है उसी में सिलाई करना है सेम। इसी तरीके से यहाँ पे बैक पार्ट लेना है और एक गले को इस तरीके से रखना है और यहाँ से इसकी सिलाई करना है। तो यहाँ पे इसकी सिलाई कर लिया है हमने। अब इसको इस तरीके से यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा कपड़ा छोड़ते हुए इसकी cutting करेंगे। cutting करने के बाद यहाँ पे इसका अंदर से भी इसी तरीके से शेप में cutting करेंगे और यहाँ पे छोटे-छोटे नॉचेस लगाएंगे, छोटे-छोटे कट्स लगाने हैं, सिलाई नहीं कटना चाहिए, कपड़े पे ही यहाँ पे छोटे-छोटे कट आना है, क्योंकि जब हम गला फोल्ड करते हैं तो ये अच्छे से फोल्ड होगा इस तरीके से कट करने से, तो सिलाई नहीं कटना चाहिए। अब हम इसको अच्छे से फोल्ड कर लेंगे अंदर की ओर। यहाँ पे ये इस तरीके से हमने फोल्ड कर लिया है। अब हम बैक नेक ले लेंगे इस तरीके से, बैक नेक को भी इसी तरीके से cutting करना है, ये देखिए। और यहाँ से सेंटर से भी इसकी cutting करना है और यहाँ पे छोटा-छोटा हल्का सा कट लगा लेंगे दोनों कोनों में और यहाँ पे छोटा-छोटा कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, अब हम यहाँ पे इसको इस तरीके से रखेंगे। अब ये फ्रंट नेक में हम यहाँ पे किनारे किनारे से सिलाई लगा के इसको पक्का कर लेंगे और यहाँ पे दोनों शोल्डर अटैच करना है। अब हम यहाँ पे इसको इस तरीके से रखेंगे और यहाँ रखने के बाद ये देखिए, ये पीछे वाला गला जो है इसको इस तरीके से पकड़ना है और यहाँ से इसकी सिलाई करना है, इस तरीके से रखना है। और ये पीछे वाले गले को इसके ऊपर इस तरीके से रखना है और यहाँ से इसकी सिलाई करना है। तो दोनों शोल्डर हमारे यहाँ पे सिलाई हो गए हैं इस तरीके से। यहाँ पे हमें हुक अटैच करना है, काज और हुक बना लेंगे। अभी हमको आस्तीन अटैच करना है, तो आस्तीन को रेडी कर लेंगे। तो आस्तीन को जो रेडी करना है या नीचे फ्रिल लगाना है आस्तीन में, तो इस तरीके से छोटा-छोटा यहाँ पे चून लेंगे और इसको अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से चून बना लिया है हमने। अब हम यहाँ पे इसको इस तरीके से रखेंगे, इसके ऊपर उल्टा रखना है अच्छे से। यहाँ पे इसको रखने के बाद यहाँ पे एक सिलाई कर लेंगे, इसको अच्छे से रखते ही यहाँ पे सिलाई करना है और ऊपर से भी एक सिलाई करेंगे इस तरीके से फोल्ड करने के बाद। और यहाँ पे नीचे हमारा यहाँ पे कोर है तो हम फोल्ड नहीं कर रहे हैं। अगर आपके पास कोर नहीं है तो आप फोल्ड कर लें या चाहे तो आप पीको भी कर सकते हो।
तो दोनों आस्तीन को हमने इस तरीके से फ्रिल अटैच कर लिया है, ये देखिए। और यहाँ से ऊपर से एक सिलाई भी हमने लगा ली है इस तरीके से। अब हम इसको kurti पे अटैच करेंगे। kurti को इस तरीके से रखना है और यहाँ पे kurti को हमने सीधा रखा है, आस्तीन को उल्टा रखना है और यहाँ से इसकी सिलाई करना है। ये देखिए, तो दोनों आस्तीन इसी तरीके से रखेंगे और यहाँ पे रख के ये बगल को जॉइंट कर लेंगे आस्तीन से। ये देखिए, तो यहाँ पे दोनों आस्तीन हमने अटैच कर लिया है, दोनों की सिलाई हो चुकी है। अब हम kurti को उल्टा कर लेंगे और यहाँ से इसको अच्छे से बराबर करेंगे और यहाँ पे साइड की सिलाई करना है दोनों साइड से भी। तो यहाँ पे एक एक इंच का मार्जिन देते हुए यहाँ पे यहाँ पे एक मार्क कर लेंगे। यहाँ पे हिप के पास ये जो कट लगाया है वहाँ तक हमको इसकी यहाँ पे मार्किंग करना है और इसी मार्किंग पे सिलाई करना है। जितना आपने मार्जिन छोड़ा है ना तो उतना ही आपको मार्किंग कर लेना है। तो यहाँ पे हमने सिलाई कर ली है दोनों साइड से भी। अब हम यहाँ पे छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। तो इस तरीके से कट लगाने के इससे क्या होगा कि जब हम kurti को सीधा करेंगे तो यहाँ पे झोल नहीं आएगी, अच्छे से बैठेगी फिटिंग। तो दोनों साइड का ये हो चुका है। अब हम यहाँ पे नीचे का ये दामन तैयार करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले इस तरीके से थोड़ा सा फोल्ड करते हुए पूरे गोलाई में सिलाई करना है, पूरे राउंड में। उसके बाद एक और फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद उसके ऊपर भी सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमारा ये दामन भी बन के रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। इस तरीके से अच्छे से हमने सिलाई कर ली है। ये देखिए ये हमारी kurti बन के रेडी हो चुकी है। हमने यहाँ पे एक हुक भी अटैच कर लिया है, काज भी बना लिया, आप देख सकते हो। इस तरीके से बहुत ही इजी तरीके से ये बन गया है। अब हम shalwar तैयार करेंगे। तो shalwar को हमने ले लिया है इस तरीके से, इसको इस तरीके से ओपन करेंगे। इस तरीके से ओपन करने के बाद इसका हम उल्टा साइड लेंगे। तो ये सीधा है तो हम इसका उल्टा साइड लेना है और यहाँ पे एक रॉन्ग का मार्किंग कर लेंगे। ये दो हमारा रॉन्ग है। अब हम इसको इस तरीके से ले लेंगे और यहाँ पे उल्टा कर लेंगे। करने के बाद यहाँ पे देखिए ये उल्टा है दोनों भी। अब हम यहाँ पे क्रॉच एरिया जॉइंट करेंगे दोनों साइड से भी। तो यहाँ पे ये दोनों साइड के क्रॉच एरिया हमने सिल लिया है इस तरीके से। अब हम यहाँ पे इसको इस तरीके से सेंटर में कर लेंगे दोनों सिलाई को। ये देखिए, अब हम यहाँ पे ऊपर बेल्ट के लिए इसको नेफा मोड़ने के लिए यहाँ पे हाफ इंच पहले मोड़ेंगे, उसके बाद इस तरीके से फोल्ड करके पूरे में राउंड में सिलाई करेंगे।
तो इस तरीके से हमने यहाँ पे सिलाई कर ली है। थोड़ा सा हमने यहाँ पे खुला छोड़ दिया है इलास्टिक डालने के लिए। इस तरीके से थोड़ा सा ओपन रखना है। इलास्टिक की जो चौड़ाई हमने ली है सेवनटीन इंच ली है। आप थोड़ा कम भी ले सकते हो या आप ज़्यादा भी ले सकते हो अपनी बेबी के अकॉर्डिंग। आपको जितना लूज चाहिए आप ले सकते हो। ज़्यादा टाइट भी होगा तो बेबी को पहनाने में बहुत मुश्किल होगी। तो हम पहले डाल के देखेंगे, अगर थोड़ा एक्स्ट्रा हुआ तो कट कर लेंगे। तो यहाँ पे इसको हमने सेफ्टी पिन की मदद से डाल लिया है इसमें। अभी यहाँ से थोड़ा अच्छा अच्छे से इसको इस तरीके से यहाँ पे ये देखिए, ये पिन को निकाल लेंगे और यहाँ पे इसको इस तरीके से रखते हुए इसकी सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे हमारी सिलाई हो चुकी है। इस तरीके से हमने इलास्टिक को सिल लिया है और ऊपर से भी एक सिलाई लगा ली है, ये देखिए। अब हम नीचे का बॉटम तैयार करेंगे। छोटे छोटे यहाँ पे प्लेट्स लेंगे इस तरीके से। यहाँ पे छोटे छोटे इस तरीके से लेने के बाद इसमें दोनों साइड से भी इस तरीके से प्लेट्स लेना है और नीचे पट्टी अटैच करना है। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने छोटे छोटे प्लेट्स ले लिए हैं, हम देख सकते हैं इस तरीके से। अब हम इसमें पट्टी लगाने के लिए इस तरीके से यहाँ पे कपड़े पे यहाँ पे बुकरम को चिपका लिया है। थोड़ा हमने कपड़ा छोड़ते हुए बुकरम को चिपकाया, आप देख सकते हो। ये जो बुकरम की चौड़ाई है एक इंच है। इस तरीके से यहाँ पे ये कपड़े को फोल्डिंग करके सिलाई करेंगे। तो दोनों पट्टियों को हमने इस तरीके से फोल्डिंग करके सिलाई कर ली है। अब हम यहाँ पे यह पोंछा लेंगे और ये रॉन्ग साइड है हमारा। रॉन्ग साइड हमको इस तरीके से रखना है और पट्टी को यहाँ पे इसको इस तरीके से रखेंगे और यहाँ से इसकी सिलाई करेंगे। दोनों पट्टियों को इसी तरीके से रॉन्ग साइड पे रखना है और यहाँ पे इसको इस तरीके से सिलाई करना है। तो यहाँ पे सिलाई करने के बाद ये देखिए, अब हम यहाँ पे इसको सीधी साइड इस तरीके से घुमा लेंगे। ये हमारा सीधा है पोंछा, ये देखिए, इसको इस तरीके से पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करना है। अच्छे से फोल्ड करके ऊपर से एक सिलाई लगाना है। तो दोनों पट्टियों को भी इसी तरीके से सीधी और घुमाना है इस तरीके से और यहाँ से ऊपर से एक सिलाई लगाएंगे। और सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको उल्टा करेंगे और इसकी साइड की फिटिंग भी कर लेना है। पट्टियों को अच्छे से सीधी और घुमाना है इस तरीके से। पोंचे को पकड़ते हुए यहाँ से इसकी सिलाई भी कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा इस तरीके से ये पोंचा बन के रेडी हो गया है। अब हमने साइड की भी फिटिंग कर ली है। ये देखिए पट्टी हमारी इस तरीके से ये stitching हो चुकी है और साइड की सिलाई भी हो चुकी है। तो इस तरीके से ये हमारा ब्यूटीफुल सा afghani salwar तैयार हो चुका है। बहुत आसानी से हमने बनाने की कोशिश की है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये हमारा apple cut kurti, afghani salwar तीन से चार साल की बेबी के लिए हमने इसको रेडी किया है। अगर आज की मेरी वीडियो आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स। इसी तरीके से और भी वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स और लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने से मोटिवेट मिलता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank you, thanks for watching.